करेंगे। चलिए आज जो हम लोग करने वाले हैं एम टी एस एट नंबर का जो हमारा टेस्ट था उसका डिस्कशन। देखिए इसका पहला क्वेश्चन है, जाति को परिभाषित करें। तो भाई जाति और विशेषकर आप ध्यान रखना, जाति और वर्ण दोनों अलग अलग हैं, ठीक है। वर्ण जो है कर्म के आधार पर होता था, बाद में वो जन्मजात होने लग गया, लेकिन जो जाति थी उसका जन्म ही जन्म से होता है। जिस जन्म में आप, जिस जाति में आप जन्म लोगे उसी में वही आपकी जन्मजात, मतलब आप मरने तक आपकी वही जाति रहेगी। और जो जाति होती है वो पेशे से निर्धारित होती थी कि आप जो पेशा काम कर रहे हो वही आपकी जाति है, ठीक है। तो अगर हम इसको बात करें ऐसा अंतर्विवाही, अंतर्विवाही का मतलब है कि भाई जाति के आने के बाद ही शादी ब्याह जो होते थे वो अपनी जाति में होने लगे, इसमें और कट्टरता आ गई जो आज भी है। हम अपनी जाति से हटकर विवाह नहीं करते हैं, ठीक है। इसको हम अगर बात करें अंतर्विवाही सब, अंतर्विवाही समूह है और सदस्यता कैसे होती है, जन्म से होती है, और हम कहेंगे ये किससे निर्धारित होती है, पेशे से। कैसे निर्धारित होती है, यह पेशे से निर्धारित होती है। जैसे कोई चाक या बर्तन का कार्य कर रहा है तो उसकी जाति को हम कुम्हार कह देते हैं, तो ये जाति कैसी हो जाती है, जन्मजात व्यक्ति के चलती रहती है। अब एडवर्ड टाइलर के अनुसार संस्कृति की परिभाषा बताइए। देखिए जो संस्कृति है उसकी आप दो तीन जो हैं आप कांट के अनुसार देख, देख लेना, ठीक है, एडवर्ड टाइलर के अनुसार देख लेना, तो दो तीन जो समाजशास्त्री हैं उनके अनुसार परिभाषा देख लेना, क्योंकि हो सकता है एथिक्स में इस तरीके की परिभाषा आ रही है, हो सकता है भविष्य में इस तरीके की सोशलोजी से भी परिभाषाएं आ जाएं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो टाइलर क्या कहते थे, वह जटिल समग्रता है जिसमें ज्ञान, विज्ञान, विश्वास, कला, आचार, कानून, प्रथा जैसी अन्य क्षमताओं तथा आदतों का क्या रहता है, समावेश रहता है, जिन्हें मनुष्य समाज के नाते प्राप्त करता है। ये एडवर्ड टाइलर के अनुसार थी। क्या कही, जटिल समग्रता है। जटिल इसलिए है क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, अब ये निर्धारित नहीं कर सकते क्या चीज़ें नहीं होगी, इसलिए ठीक है, इन्होंने क्या कहा, जटिल समग्रता है। संपूर्ण आश्रम व्यवस्था का क्रमबद्ध उल्लेख, देखिए इसमें शब्द आया है क्रमबद्ध उल्लेख, सर्वप्रथम कहाँ मिलता है, जावाली उपनिषद में। कहाँ मिलता है, जावाली उपनिषद। देखिए उत्तर वैदिक काल में हम देख सकते हैं कि आश्रम व्यवस्था तो थी, लेकिन उत्तर वैदिक काल में भी हमें तीन प्रकार के आश्रमों की जानकारी मिलती है, ठीक है। इसमें चारों आश्रमों की जानकारी हमें मिल जाती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रसार शिक्षा की तीन महत्वपूर्ण विशेषताएं बताइए। भाई प्रसार जो शिक्षा है उसका अर्थ ही सीधे अर्थों में अगर बात करें तो ऐसी है जो अनौपचारिक हो, जैसे हम क्लास में बैठते हैं, कोई पाठ्यक्रम होता है उसका निर्धारित, तो उसको हम अनौपचारिक प्रसार शिक्षा नहीं कहेंगे क्योंकि वो औपचारिक है।
सिस्टमेटिक वे में है, जो कैसा है, जिसका पाठ्यक्रम निर्धारित नहीं है, जिसके जगह निर्धारित नहीं है, उम्र निर्धारित नहीं है, किस व्यक्ति को कब लेना है, ये कोई निर्धारण नहीं है, उसको हम कहते हैं प्रसार शिक्षा। तो क्यों व्यवहारिक है? क्योंकि ये आम जीवन में जितनी भी समस्याएं हैं, जटिलता हैं, उनके लिए कार्य की शिक्षा दी जाती है। जैसे कि कृषकों को अगर हम बात करें तो कृषकों को दी जाने वाली शिक्षा कैसी होगी? भाई आप ऐसे बीज डालिए, आप ऐसे खेती कीजिए, मतलब उनके दैनिक जीवन में जो प्रयोग हो सकते हैं उस चीज़ की शिक्षा देनी है, इसलिए हम कहते हैं ये व्यवहारिक शिक्षा है। निर्धारित पाठ्यक्रम नहीं है, व्यवस्थित पाठ्यक्रम नहीं है, आयु सीमा जैसी कोई बाध्यता नहीं है। ऐसा नहीं कि भाई ट्वेल्थ में आप अठारह साल के हो गए फिर से नहीं आ सकते, ठीक है। तो इसमें क्या है, आयु सीमा नहीं है, आप साठ साल के हो तब भी ये शिक्षा ग्रहण कर सकते हो। कुटुंब न्यायालय भाई क्या है? कुटुंब न्यायालय पारिवारिक विवादों को निपटाने के लिए कुटुंब न्यायालयों की क्या की गई, स्थापना की गई। ये सामान्य न्यायालय होते हैं, उनसे अलग होते हैं। सामान्य जैसे, ठीक है, आ, हम कहते हैं दंडिक न्यायालय है, सिविल न्यायालय, उनसे अलग हैं। ये विशेष न्यायालय हैं, इनका गठन विशेष कानून के द्वारा किया गया है, ठीक है। और ये कानून कौन सा है? कुटुंब न्यायालय अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी। और इसमें कैसे मामले आते हैं? जो पारिवारिक मामलों से संबंधित है, जैसे कि तलाक आ गया, इस विवाह विच्छेद, सॉरी विवाह से संबंधित जो भी विवाद है वो आ गया। जैसे कोई तलाक के बाद अलग रहना चाहता है, कोई तलाक के पहले ही अलग रहना चाहता है कि भाई हमें तलाक नहीं लेके अलग रहना है। और इसके बाद भरण पोषण आ गया, बच्चों का हो, माता पिता का हो, ठीक है, चाहे वो पत्नी का हो, तो ये सब मुद्दे कहाँ आएंगे? हमारे कुटुंब न्यायालय में आ जाएंगे। नवीन शिक्षा, अब अगला क्वेश्चन है हमारा, नवीन शिक्षा नीति के तहत सर्वव्यापीकरण, शिक्षा का सर्वव्यापीकरण मतलब सब तक पहुंचानी है, कब तक है भाई लक्ष्य सर्वव्यापीकरण का? दो हज़ार तीस तक। हमने इसमें उच्चतर शिक्षा का भी दे दिया है जो है दो हज़ार पैंतीस तक। ये छोटे छोटे फैक्ट आपको याद होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है एनएमसी। देखिए पहले मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया चलती थी, जिसमें बहुत सारी अनियमितताएं थी और बहुत पुरानी भी हो गई थी। तो दो हज़ार बीस में हम क्या ले आए? नेशनल मेडिकल कमीशन, ठीक है। और जिसका गठन कब होता है? दो हज़ार बीस में। और इसका भी वही काम है, चिकित्सा शिक्षा और चिकित्सा जो प्रोफेशनल होते हैं ना, डॉक्टर्स वगैरह होते हैं, उनका नियमन करना है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, बेटी बचाओ बेटी बेटी पढ़ाओ योजना। देखिए दो हज़ार पंद्रह में लाई जाती है। इसका उद्देश्य था सामाजिक जागरूकता लाना लोगों में, ठीक है, उनको पढ़ाना है, लड़कियों को पढ़ाना है। तो ये उन जिलों में लागू हुई थी सबसे पहले जो जहाँ पर सबसे ज़्यादा लिंग अनुपात था, सबसे कम लिंगानुपात था। इसीलिए ये कहाँ से चलाई गई, कहाँ पर है? हरियाणा में सबसे ज़्यादा कम लिंगानुपात, इसलिए वहीं से चलाई गई। अब है अल्पसंख्यकों से संबंधित संवैधानिक प्रावधान। देखिए अल्पसंख्यकों की अगर संविधान में बात की जाए तो दो प्रकार के अल्पसंख्यकों की बात की जाती है, भाषाई और धर्म, हमने यहाँ पर केवल अल्पसंख्यकों की बात की गई, इसलिए हम दोनों प्रकार के प्रावधान ले सकते हैं। जैसे अनुच्छेद 29 है, धर्म से संबंधित है कि भाई प्रत्येक धर्म की विशिष्ट भाषा, लिपि और संस्कृति के संरक्षण करने का अधिकार होगा व्यक्ति को। और अनुच्छेद 30 कहता है अपनी रुचि के शिक्षा संस्थानों की स्थापना कर सकेगा कोई भी व्यक्ति, ठीक है। और अनुच्छेद 30 ख क्या कहता है, 350 ख, कि भाई भाषाई अल्पसंख्यक होंगे उनके लिए एक विशेष अधिकारी नियुक्त करेगा कौन, राष्ट्रपति, ठीक है। चलिए अगला, राष्ट्रीय पुनर्स्थापना और पुनर्वास नीति 2007 ये लाई गई थी कि भाई किसी भी विकास कार्यों की वजह से अगर व्यक्ति अपना स्थान छोड़ देता है तो उसके पुनर्वास की क्या व्यवस्था होगी, इसलिए 2007 में लाई गई थी। और किसके अंतर्गत संचालित है, ये संचालित है ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व जनसंख्या स्थिरीकरण दिवस कब मनाया जाता है? देखिए दो तरीके के विश्व जनसंख्या दिवस मनाया जाता है, 11 जुलाई को, और स्थिरीकरण दिवस जो है मनाया जाता है 11 मई को। स्वास्थ्य शिक्षा क्या है? स्वास्थ्य के बारे में जानकारी देना, जैसे कि क्या करना चाहिए जिससे स्वास्थ्य सही रहे, यही हमारी स्वास्थ्य शिक्षा है, ठीक है। अब हमने क्या लिया, रेफरेंस में लिया है डब्ल्यू एच ओ। तो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार क्या थी भाई, यह व्यक्तियों और समुदायों की मदद करने, उनके दृष्टिकोण को प्रभावित करने, भाई क्या करना चाहिए और नहीं करना चाहिए, करने के लिए उनके ज्ञान को बढ़ाकर स्वास्थ्य में सुधार करने के लिए डिजाइन किए गए सीखने के अनुभव का क्या है, संयोजन है। ये डब्ल्यू एच ओ के अनुसार है। आप अगर कोई भी परिभाषा किसी रेफरेंस से लिखोगे तो आपको अगर वो 3 नंबर का क्वेश्चन है तो तीनों नंबर मिल जाएंगे। अगर आप अपनी परिभाषा लिखोगे तो हो सकता है वो 2 नंबर दे, ठीक है। रीना नृत्य क्या है भाई? बैगाओं का नृत्य हम देख सकते हैं, जो बैगांव हैं, बैगाओं के साथ साथ ये गोंडों का भी नृत्य है। और कैसा है, स्त्री प्रधान है। और जो रीना नृत्य है वो सर्वाधिक जो है छत्तीसगढ़ में प्रचलित है। और मध्य प्रदेश देखिए, छत्तीसगढ़ में गोंड बैगाओं की संख्या ज़्यादा है, इसलिए वो बैगाओं में प्रचलित है। और मध्य प्रदेश में बैगा और गोंड एक ही स्थान पर रहते हैं लगभग, ठीक है। और आप देख सकोगे बैगाओं का और गोंडों के बहुत सारे एक्टिविटीज़ हैं, कल्चरल एक्टिविटीज़ हैं, मिलती जुलती हैं, इसलिए गोंडों का भी है। लेकिन अगर मुख्य तौर पे देखा जाएगा तो ये किसका है, बैगाओं का नृत्य है, बैगाओं से गोंडों में आ गया, ठीक है।
और कब किया जाता है? अवसर है दीपावली के आसपास। क्लियर है? चलिए अब विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब की जाती है भाई? 1948 में की जाती है। और इस दिन हम क्या मनाते हैं? विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है, क्योंकि इसकी स्थापना 7 अप्रैल को की गई थी और 7 अप्रैल को ही हम विश्व स्वास्थ्य दिवस पूरे विश्व में मनाते हैं। जन्म मृत्यु समंक क्या है भाई? हम देख सकते हैं कि जनसंख्या वृद्धि से संबंधित आंकड़ों को जुटाना ही जन्म मृत्यु समंक कहलाएगा, जिसमें जन्म दर हो सकती है, मृत्यु दर हो सकती है, प्रवास होते हैं, इन सब के आंकड़ों को संयोजित करना ही हम क्या कह सकते हैं, जन्म मृत्यु समंक कहलाता है। तकनीकी शिक्षा क्या है भाई? तकनीकी शिक्षा क्या है? विज्ञान और आधुनिक प्रौद्योगिकी से संबंधित शिक्षा जिसमें ज्ञान के साथ साथ प्रायोगिक कार्य भी हो, मतलब प्रैक्टिकल कार्य भी हो जिसमें शामिल हो, उसे हम क्या कहते हैं, तकनीकी शिक्षा कह देते हैं। अब ये इसके संबंध में चुनौतियां क्या हैं सबको पता है। तकनीकी शिक्षा में अगर कोई व्यक्ति इंजीनियरिंग कर रहा है और बी वगैरह कर रहा है तो शिवानी को पढ़कर वो पास हो जाता है। शिवानी आती है गाइड बुक जो लास्ट टाइम पे पढ़ी जाती है, जैसे हम जीवाजी यूनिवर्सिटी में थे तो जीवाजी यूनिवर्सिटी में टी ट्वेंटी ट्वेंटी चलती थी। तो ऐसी अगर आप किसी भी शिक्षा को ग्रहण करेंगे इस शॉर्टकट माध्यम से तो इसका मतलब उस स्ट्रक्चर में कोई ना कोई खामी है। उसी का भुगतान हम कहाँ देखते हैं कि हमें जो है बाद में नौकरियां नहीं मिलती हैं, हम बीई कर चुके होते हैं। दूसरा, इसके बाद हम देख सकते हैं कि पाठ्यक्रम हमारा ऐसा है कि व्यवहारिक नहीं है। व्यवहार में हमें लैंग्वेज पढ़ना पड़ता है सी प्लस प्लस और जावा, अगर कंप्यूटर साइंस से कोई व्यक्ति है, ठीक है। इसके अलावा अगर कोई व्यक्ति आ, आ, सिविल से है तो सिविल में वो चीज़ें नहीं सिखाई जाती हैं जो नई टेक्नोलॉजी आ रही है, ये बाद में सीखना पड़ता है। अब इसी के कारण हम देख सकते हैं बहुत सारी समस्याएं पैदा हो जाती हैं। तो हम देख सकते हैं शिक्षा की गुणवत्ता, गुणवत्ता में क्या व्यवहारिकता है ही नहीं। आपको जो पढ़ाया जा रहा है वो बाद में आपको नौकरी भी नहीं मिलनी। सी प्लस प्लस जावा वो बाद में सीखता है। रोट लर्निंग मतलब आपको रटाने पे, शिवानी पढ़ो पास, क्लियर है। आधारभूत संरचना नहीं है, लैब नहीं होती, जबकि आपको कंप्यूटर साइंस है तो कंप्यूटर तो होने चाहिए, लेकिन वह भी नहीं है। व्यय अपेक्षाकृत नहीं है। आईआईटी का एक आंकड़ा आया जिसमें 9000 करोड़ है, जबकि डिमांड ज़्यादा थी उनकी आईआईटी की। इसके बाद शिक्षकों की कमी है और ये आंकड़ा है अठारह हज़ार के तेरह हज़ार आठ सौ बारह। और महंगी शिक्षा, प्राइवेट संस्थानों में चले जाओ आपकी कमर टूट जाएगी, आप शिक्षा ले लोगे कमर तोड़ के और उसके बाद भी आपको नौकरी नहीं मिलेगी। क्लियर है। चलिए, दिव्यांग अधिकार 2016 ये अधिनियम आया था जिसमें दिव्यांगों के कुछ अधिकार निर्धारित किए। इससे पहले उन्नीस सौ पंचानवे का एक अधिनियम चलता था, उसके स्थान पर 2016 में एक अधिनियम आया और इसमें बहुत सारे परिवर्तन किए गए।
इसमें कुछ काम जो थे सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण जो थे, हम देख सकते हैं कि पहले जो है दिव्यांगता पाँच छः आधारों पर होती थी, जो अब बढ़ाकर इक्कीस कर दी गई, और इक्कीस में भी क्या कर दिया गया, इसमें एसिड अटैक पीड़िता को भी शामिल कर लिया गया। अब सरकारी नौकरियों में चार प्रतिशत क्या कर दिया, आरक्षण कर दिया। जिले में विशेष न्यायालय होंगे जो किन को, किन का मामला सुनेंगे, दिव्यांगों का मामला सुनेंगे। इसके बाद हम देख सकते हैं कि शिक्षा की गारंटी राज्य की होगी कब तक, अठारह वर्ष तक, ठीक है। और इसमें एक अधिनियम में एक चीज जो विशेष करके की गई वह यह थी कि आप विशेष अवसंरचना डिजाइन करोगे प्रत्येक कार्यालय में, जो पहले नहीं होती थी, स्वविवेकपति या फिर कार्यपालिका के आदेश पर थी, अब उसको वैधानिक रूप दे दिया हमने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सामाजिक रूप से वंचित वर्ग हेतु किए गए संवैधानिक प्रावधान। भाई सामाजिक रूप से वंचित वर्ग हमें हम किस किस को रख सकते हैं? सामान्य तौर पे हम रख सकते हैं एससी को, एसटी को, इसके बाद हम रख सकते हैं अल्पसंख्यकों को रख सकते हैं, प्रवासियों को भी रख सकते हैं, ठीक है। अब हम देखते हैं इनसे संबंधित कौन-कौन से वैधानिक प्रावधान किए गए हैं। तो देखिए, नागरिक अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ पचपन आया था, पहले अस्पृश्यता निरोध कानून था, इसका नाम उन्नीस सौ छिहत्तर में नागरिक अधिकार अधिनियम उन्नीस सौ पचपन कर दिया। इसमें अगर आप किसी भी प्रकार की छुआछूत करते हो तो आपको तीन वर्ष तक की सजा दी जाती है। एक है जनजाति, अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम नाइनटीन एटी नाइन, जिसको हम एट्रोसिटी एक्ट भी कहते हैं। इसमें किसी भी प्रकार की आप गाली गलौच, जाति सूचक गाली गलौच करते हो तब भी आपकी अपराध है। किसी भी प्रकार की छुआछूत करते हो या फिर आप किसी भी प्रकार की प्रताड़ना करते हो वह भी क्या है, अपराध हो जाएगा। किस एक्ट के तहत? अनुसूचित जाति और जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम नाइनटीन एटी नाइन के तहत। एक हम देख सकते हैं वन अधिकार अधिनियम दो हज़ार छह, ये किसके लिए था? ये जनजातियों के लिए। पहले क्या है, जनजातियों को जंगल में कोई अधिकार नहीं था, अगर वो छोटे से भी फल को तोड़ लेते हैं तो आप अपराध की श्रेणी में हैं। अब इनको क्या दे दिया, लघु वनोपज पर क्या दे दिया, अधिकार दे दिया। आप कुछ जैसे सूखी लकड़ियों को, टहनियों को तोड़कर बेच सकते हैं जो सूखी है, छोटे छोटे कंदमूल वगैरह कोई भी फल लग रहा है उसको बेच सकते हैं। तो ये कहाँ से मिला, वन अधिकार अधिनियम। अगर इनमें भी हम लिखें तो जनजाति और जाति आयोग अधिनियम, उनके लिए अधिनियम आया, साथ में संवैधानिक प्रावधान आया, उसको भी हम इसमें लिख सकते हैं। एक हमने लिखा है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग अधिनियम नाइनटीन नाइंटी टू, ठीक है। तो इसमें क्या है, छह धर्म हो गए हैं, पांच नहीं छह हैं, ठीक है। छह धार्मिक समुदायों को, मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध, जैन और पारसी, जैनों को अल्पसंख्यक का दर्जा मिलता है दो हज़ार चौदह में, ध्यान रखना। चलिए अब अगला क्वेश्चन है सांस्कृतिक विलंबना। भाई सांस्कृतिक विलंबना क्या है? इसको हम एक कल्चरल लैग भी बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। ये एक ऐसी घटना है कि जहां पर भौतिक संस्कृति तो बढ़ गई आगे, लेकिन अभौतिक संस्कृति जैसे विचार हैं वो बढ़ नहीं पाए। आप देखोगे गांव में कंप्यूटर आ गए, क्या वहां डिजिटल क्रांति आई है, डिजिटल संस्कृति डेवलप हो पाई है? नहीं हो पाई है। हम फोन तो चला लेते हैं लेकिन संस्कृति हमें डेवलप नहीं हो पाई है, इसका मतलब हम उसका सही उपयोग नहीं कर पाते, ठीक है, यही संस्कृति है। तो जब अगर हम इसकी परिभाषा देंगे तो कैसे देंगे? जब भौतिक संस्कृति में परिवर्तन या प्रगति अभौतिक संस्कृति की तुलना में तेज दर से हो जाए, इसी को हम क्या कहेंगे? भौतिक संस्कृति की तुलना में अभौतिक संस्कृति पिछड़ जाना, उसी को हम कहते हैं सांस्कृतिक विलंबना। अब भाई इसके क्या कारण हो सकते हैं? पहली बात तो रूढ़ी है, लोग सोचते हैं कि हम नहीं बदलेंगे। इसके बाद भय होता है कि अगर बदलेंगे तो क्या हो सकता है, कंप्यूटर का भय है ना कि हम आ, क्या इसको चला पाएंगे नहीं चला पाएंगे। इसके बाद जो आविष्कार है वो इतनी तीव्र गति से बढ़ रहे हैं, बहुत तीव्र गति से। आप देख सकते हो संस्कृति का जो भौतिक पक्ष होता है वो तेज होता है, भौतिक पक्ष जो है धीरे धीरे चलता है। कोई भी विचार डेवलप होने में हो सकता है दस बीस साल पचास साल लग जाए, लेकिन हम देख सकते हैं पहले कीपैड फ़ोन चलते थे, कीपैड से टच स्क्रीन फ़ोन आने में दो चार साल लगे। इसकी तुलना में अगर हम बात करें कंप्यूटर थे अस्सी नब्बे के दशक में कंप्यूटर कैसे होते थे वो आज देख सकते हो कैसे होते हैं। तो अभौतिक पक्ष जो है हमेशा स्लो चलेगा और भौतिक पक्ष हमेशा बहुत तेज रफ्तार से चलेगा। चलिए अब इसके कारण क्या होता है, सामाजिक और सांस्कृतिक असंतुलन की स्थिति बन जाती है। क्लियर? चलिए अब पंचायती राज के क्या देखने हमें समाज पर प्रभाव देखने को क्या मिलते हैं? तो भाई पंचायती राज पर क्या क्या प्रभाव देखने को मिलेंगे हमें? देखिए हमें पंचायत में जो है पॉलिटी वाले सेक्शन में भी हैं, उसमें हमें देखनी है संरचना कि भाई पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कैसा है। सोशोलॉजी में उसको जो पंचायती राज को रखा गया है तो मोटिव क्या है, इसके प्रभाव क्या थे समाज पर पंचायती राज के। तो क्वेश्चन है पंचायती राज के समाज पर क्या प्रभाव देखने को मिलते हैं। तो समाज में हम देख सकते हैं महिलाओं पर क्या पड़े, ठीक है, महिलाओं को क्या मिल गया, राजनीतिक अधिकार मिल गया, वन थर्ड मिल गया। मध्य प्रदेश में तो वन फिफ्थ है, सॉरी वन हाफ है, पचास परसेंट सीटें हैं प्रत्येक पद पर। आप समझिए जो महिलाएं घूंघट में रहती थी आज वो नेतृत्व कर रही हैं, गांव उनके सहारे पे चलेगा।
अब सोच सकते हो कितनी राजनीतिक सशक्तिकरण हो गया। जिस व्यक्ति का राजनीतिक सशक्तिकरण हो गया, पहले पर्दा प्रथा चलता था तो सामाजिक सशक्तिकरण भी हो गया। जब सामाजिक सशक्तिकरण हो गया, राजनीतिक सशक्तिकरण हो गया, आत्मनिर्णय लेने की क्षमता हो गई, आत्मसम्मान भी आ गया, आर्थिक सशक्तिकरण भी हो जाएगा। अब वो जॉब भी करेंगी और सम्मान के साथ उनको एक्सेप्टेंस होगी। तो ये कहाँ से पॉसिबल हो पाया, किस कारण पॉसिबल हो पाया, ये हम देख सकते हैं पंचायती राज के बाद। इससे पहले इतना प्रभाव नहीं था। हमने शिक्षा के लिए इतनी योजनाएं चला दी, उनका प्रभाव इतना हमें नहीं देखने को मिलता। जैसे ही उनको नेतृत्व करने का मौका मिला उन्होंने साबित किया। हाँ, कुछ जैसे देख सकते हैं कि पति सरपंच की जो अवधारणा वो भी चली है, लेकिन काफ़ी हद तक वो कम भी हो रही है धीरे धीरे। जैसे ही राजनीतिक चेतना आएंगी, महिलाओं को आगे बढ़ने का मौका मिलेगा, वो अपने आप को साबित करती रहेंगी। छुआछूत में कमी आई। गांव सबसे ज़्यादा प्रताड़ित है, शहरों में छुआछूत नहीं होती है क्योंकि गांव अर्थ से चलता है, यहाँ पे अर्थ का महत्व है। जबकि गांव में अगर हम सामाजिक स्ट्रक्चर देखेंगे तो वहाँ पे समाज का महत्व होता है, ठीक है। छोटी छोटी रूढ़ियों का महत्व, पूर्वाग्रह, इनसे ये सब चीज़ें गांव में ज़्यादा देखने को मिलेगी, शहरों में नहीं, क्योंकि शहर में काम चल नहीं पाएगा। एक फैक्ट्री में किसी भी जाति को आप ये नहीं कह सकते हम इस जाति के हैं तो हमें कुछ स्पेशल व्यवस्था दी जाए, नहीं कह सकते, अर्थ से चलता है। अब देखिए छुआछूत में क्यों कमी हो गई कि आपको वोट सबका चाहिए, आप जब तक झुकोगे नहीं वोट मिलेगा नहीं। तो भाई आप कोई भी बने रहिए, आपको वोट तभी मिलेगा जब आप झुकोगे। तो झुकना कहाँ से हुआ? राजनीतिक सशक्तिकरण मिला, वन थर्ड सीटें मिल गई किनको, जो अनुसूचित जाति और जनजाति के थे। अनुसूचित जाति के लोग ही छुआछूत थे, छुआछूत उन्हीं के लिए थी, ठीक है। अब अनुसूचित जाति का राजनीतिकरण उत्थान हो गया, कैसे हो गया भैया? आरक्षण दे दिया और जाति व्यवस्था चरमरा गई, ऊंच नीच। जाति व्यवस्था विवाह के संबंध में नहीं बदली, विवाह के संबंध में एज it is है। आप जैसे ही कुछ क्षेत्रों में विवाह, अंतरजाति विवाह करोगे, आपको हम कह सकते हैं ऑनर किलिंग की जो है घटना में देखने को मिल जाएगी। लेकिन जो छुआछूत थी, ऊंच नीच थी, वो काफ़ी हद तक कम हो गई। पहले क्या है, कोई एस सी एस टी का व्यक्ति आता था तो शायद आ, मैंने काफ़ी देखा है कि खटिया पे नहीं बैठते थे, आज बराबर से बैठते हैं क्योंकि सामने वाले को वोट चाहिए। धीरे धीरे मनोवृत्ति भी व्यक्ति की बदलने लग गई, तीस वर्ष हो चुके हैं, ठीक है। अब नकारात्मक में क्या है भाई, पहले देखते थे कि एक चबूतरा होता था गांव में जहां पर सारे व्यक्ति बैठे रहते थे, आज वो नहीं है। वो चबूतरा है लेकिन व्यक्ति नहीं है। इसका मतलब क्या हो गया, वहां पर राजनीतिक प्रतिद्वंदिता इतनी हो गई कि व्यक्ति एक दूसरे की शक्ल देखना भी पसंद नहीं कर रहा, टकराव बढ़ गया। हम देखेंगे कि दलीय गुटबंदी और सामाजिक सौहार्द में सबसे ज़्यादा कमी आई है। पहले गांव में एक व्यक्ति के यहाँ कोई कार्यक्रम होता था और पूरा गांव उसमें शरीक होता था, आज उसी दिन शरीक होता है। तो ये किस कारण से हुआ? सामाजिक जो सौहार्द था उसमें कहीं ना कहीं कमी आई है। किस कारण से? राजनीतिक टकराव की वजह से, हम जीतेंगे हम जीतेंगे, ये ठीक है।
अब बाल्यावस्था के संस्कारों का वर्णन करना है भाई। देखिए कई जगह आपने, आप बाल्यावस्था ये जो संस्कार हैं 16 संस्कारों को आप कई भागों में बांट सकते हो। जैसे जन्म पूर्व जो इस बार आया भी था 3 नंबर में, ठीक है, शिशु काल के हैं, बाल्यावस्था के हैं, ये सब उम्र का है। बाल्य देखिए शिशु का कब से एक, एक साल से 3 साल तक जो भी होते हैं, फिर यहाँ 5 से 8 9 10 साल तक रहते हैं, फिर युवावस्था के हो जाएंगे, जैसे उपनयन वगैरह युवावस्था में हो रहे हैं क्योंकि बारह बारह साल में हो रहे हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम कह सकते हैं अन्य, अन्य में कौन कौन सा हो जाएगा, विवाह और अंत्येष्टि, ठीक है। युवावस्था में ही हम क्या रख सकते हैं, विवाह को रख सकते हैं, अंत्येष्टि, अंत्येष्टि। इस तरीके से अगर बांटोगे तो आपको ज़्यादा बहुत अच्छा ये क्या है, क्लासिफिकेशन हो जाएगा, वर्गीकरण हो जाएगा। अब देखिए कर्णवेध जो होता है जन्म के तीसरे से पांचवें वर्ष में होता है, इसमें कान छेदा जाता है, देखिए मेरा भी हुआ है। राजस्थान में आज भी बहुत ज़्यादा प्रचलित है ये, ठीक है। राजस्थान वाले क्षेत्र में ये आज भी बहुत प्रचलित है और कानों में बालियां पहनाई जाती हैं। राजस्थान में दो दो कानों में भी पहनाई जाती हैं, कुछ क्षेत्रों में एक में है। इसके बाद विद्यारंभ, ये पांचवें से सातवें वर्ष जब व्यक्ति जो मस्तिष्क है पढ़ने के लिए तैयार हो जाता है, तब हम क्या करते हैं, विद्यारंभ। देखिए वैज्ञानिक है, हम आज भी जो स्टडी है वो 5 से 7 वर्ष में ही शुरू करवा पाते हैं। कक्षा 1 में अगर आप देखोगे 7 वर्ष से पहले सरकारी स्कूलों में आप एडमिशन नहीं ले सकते, 7 वर्ष चाहिए उसमें। प्राइवेट में तो 2-2 वर्ष के भी नर्सरी में जाने लग गए, लेकिन वो क्या सीखते हैं, आज तो भौतिक ज़्यादा ही हो गया है। उपनयन कब होता है भाई? ब्राह्मणों में 8वें वर्ष, क्षत्रियों में 11वें, वैश्यों में 12वें वर्ष, जब गुरु के पास शिक्षा दे लेने जाना है। और ये क्या है, जनेऊ धारण किया जाता है इसमें, ठीक है। और इसमें ये एक है वेदारंभ। वेदारंभ भी ये दिखाता है कि आप जो है शिक्षा ग्रहण तो कर रहे हो, साथ में ब्रह्मचर्य का पालन भी करो, और उसके मान लो घंटी की तरह है कि आपको ब्रह्मचर्य ही का पालन करते रहना है। और ये वेदों का अध्ययन करने से पहले किया जाने वाला संस्कार है। अब देखिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति 2017 के क्या पूछा है, प्रमुख लक्ष्य। राष्ट्रीय स्वास्थ्य, स्वास्थ्य नीति 2017 में बहुत सारे लक्ष्य रखे गए थे जिन्हें कंप्लीट करना था। तो इसमें हम प्रमुख लक्ष्यों की अगर बात करें तो पहला लक्ष्य क्या है, मृत्यु दर कम करना है। कब तक? 2025 तक, 5 वर्ष से कम आयु के बच्चों का। कब कितना लाना है? 23 तक करना है। इसके बाद 2019 तक इन्होंने रखा, क्योंकि 2017 में आई थी मृत्यु दर 28 करना है, 2025 तक नवजात मृत्यु दर कितना करना है, 16 तक करना है। जीवन प्रत्याशा को बढ़ाना है, कितना कर देना है, 70 वर्ष कर देना है, अभी 67 वर्ष है।
कुल प्रजनन दर कितना करना है, 2.1 करना है, जो हम अचीव कर चुके हैं। ठीक है, रोग उन्मूलन की बात करें तो हमें स्थानिक क्षेत्रों में 2018 तक कुष्ठ रोग और कालाजार का उन्मूलन कर देना है, कम कर देना है। 2023 तक अंधेपन के जो प्रसार है उसको क्या कर देना है, 2.5 कर देना है 1000 व्यक्तियों में। 1000 व्यक्तियों में से मात्र 0.25 व्यक्ति ही अंधेपन का शिकार हो। 2025 तक हृदय रोग, मधुमेह जो डायबिटीज है उसको क्या कर देना, 25% तक कम कर देना। ये कैसे होगा, खान पान से ही कम हो पाएगा, क्योंकि ये असंक्रामक रोग हैं। ठीक है, अब भारत में कुपोषण की स्थिति पूछी है भाई, तो कुपोषण की स्थिति के लिए सबसे अच्छी चीज है कि हम किसका डेटा पालन करें, राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण का। अभी पांचवा आ चुका है तो हम पांचवे की बात करेंगे, इससे पहले चार का था तो चार की बात करते। अब क्या है भाई, 19% बच्चे जो हैं वेस्टिंग से प्रभावित हैं, 5 साल से कम उम्र के बच्चों में 35% जो है अविकसित हैं। 15 से 49 वर्ष की किशोरियों महिलाओं में एनीमिया की समस्या है, रक्ताल्पता। ठीक है, 5 वर्ष से कम उम्र के बच्चों में पोषण संबंधी परिणाम में नगण्य लाभ मिला है और तीस, तैंतीस, सैंतीस परसेंट से अधिक महिलाएं जो हैं और सड़सठ परसेंट से अधिक बच्चे क्या हैं, एनीमिया से प्रभावित हैं। केवल और केवल क्या पूछी है, स्थिति पूछी है, हमने स्थिति बता दी, इसके अलावा कुछ नहीं। अगर टिप्पणी होती तो हम स्थिति भी बताते, उनको दूर करने के उपाय भी बताते। टिप्पणी होती या समझाइए, ये दो चीजें होती, टिप्पणी या समझाइए, तब हम इसमें 3-4 डायमेंशन लिख सकते थे। ठीक है, कुपोषण की परिभाषा देते, प्रकार बता सकते थे, स्थिति बता सकते थे, इसको दूर करने के उपाय बता सकते थे। ठीक है, 11 मार्क आया तो इस तरीके से आपको सारी चीजें बता देनी है। 11 मार्क जब भी आएगा तब आपको स्थिति जरूर बतानी पड़ेगी, क्योंकि आप जिस चीज के लिए लिख रहे हो 11 मार्क में उस चीज का स्थिति तो बता दीजिए, भाई ये स्थिति है इसलिए हम दूर करना चाहते हैं। ठीक है, भील, अब हमारा क्वेश्चन है भील जनजाति के सामाजिक संगठन को समझाइए। भील जनजाति के सामाजिक संगठन को भाई समझा देते हैं। तो देखिए भील जनजाति जो है, अगर आप कॉपी में लिख रहे हैं यहाँ पे संभव नहीं है, तो आप एक मैप का जरूर प्रयोग करें इस तरीके से। भील जनजाति जो है कहाँ पाई जाती है साहब? मध्य प्रदेश के पश्चिमी इलाके में पाई जाती है, जो सर्वाधिक है। क्या है? सर्वाधिक है। ठीक, अब हमने क्या पूछा? सामाजिक संगठन पूछा है, ना कि सामाजिक व्यवस्था। व्यवस्था पूछते तो हम कह सकते थे भाई पितृसत्तात्मक है, ऐसा है।
हमने सामाजिक संगठन पूछा है तो समाज में कितने वर्ग बटे हुए हैं? तो भाई सबसे जो मुखिया होता है पटेल होता है। पटेल क्या है? सम्मानीय व्यक्ति है और प्रशासनिक और सामाजिक कार्य करता है। फिर तड़वी होता है, तड़वी पटेल का क्या है? सहायक है और पटेल की अनुपस्थिति में क्या कार्य करता है? जैसे सरपंच ना हो तो उप सरपंच हो। और ढाला क्या है? वयोवृद्ध व्यक्ति है और हमेशा देखोगे तीज त्योहार जब भी होते हैं भंडार गृह होते हैं, जिसे हम कहते हैं रसोई गृह। जब कोई गांव में या घर में कभी भी आप देखोगे तो हमेशा सबसे ज़्यादा जो बुजुर्ग व्यक्ति होगा उसी को हम क्या रखते हैं, इसके लिए रखते हैं कि आप ही संभालो। हमारे यहाँ एक शब्द चलता है भतौर, तो भतौर का मालिक यही होता है। बड़वा तंत्र मंत्र और जड़ी बूटियों की जानकार होता है, कोतवार गांव का चौकीदार होता है, गायक जो है बड़वा का सहायक होता है और भारतीय सामूहिक सामूहिक भोज के अवसर पर वितरण की व्यवस्था करता है। देखिए ढाला क्या कर रहा है? भंडार गृह का कार्य कर रहा है, ये इसका कार्य वितरण है। इसका देखना है कि भाई कितना सामान बन गया, उसकी व्यवस्था कहाँ रखनी है, कहाँ नहीं करनी है, वितरण कौन देखेगा? भारतीय। तो प्रॉपर तरीके से इनमें सामाजिक संगठन जो है बटा हुआ है। अब देखिए डब्ल्यू एच ओ के पूछा है हमने प्रमुख कार्यक्रम, तो सबसे बड़ा प्रमुख कार्यक्रम तो हम सब जानते हैं पल्स पोलियो अभियान था। ठीक है, पल्स पोलियो अभियान जो है मध्य भारत में दो हज़ार चौदह में एक लास्ट केस आया था, उसके बाद क्या कर दिया, उन्मूलन घोषित कर दिया। फिर एड्स नियंत्रण कार्यक्रम है, ठीक है, इसके बाद मधुमेह उन्मूलन कार्यक्रम है, और इसमें ध्यान रखना टाइप टू स्तर के ही मधुमेह के नियंत्रण के लिए है। क्षय रोग है और अंतर्राष्ट्रीय केमिकल सुरक्षा कार्यक्रम है, जो क्या करता है, स्वास्थ्य पर केमिकल का क्या ना हो, दुष्प्रभाव ना हो, और साथ में पर्यावरण पर भी केमिकल का कोई दुष्प्रभाव ना हो। इसके लिए आप ये पांच कार्यक्रम लिख सकते हैं। ये देखिए, जब ये कार्यक्रम से क्वेश्चन अगर आयोग पूछेगा तो कार्यक्रम से इलेवन मार्क भी पूछ सकता है, तब आपको डिटेल लिख देनी है। और हो सकता है यह भी पूछा गया है भारत के संदर्भ में, भारत के संदर्भ में, तब आपको देखना पड़ेगा भारत के लिए स्पेशल कार्यक्रम कौन-कौन से चलाए गए, या फिर जो विश्व स्तर पर चले और उनसे भारत ने कौन-कौन से कार्य लिए, उन कार्यक्रमों के तहत भारत ने क्या-क्या सहायता ली, क्या-क्या प्रभाव पड़े, तो भारत के संदर्भ में भी पूछा जा सकता है। चलिए, अब है हमारे पास प्राथमिक शिक्षा की स्थिति। जैसे हमने कुपोषण की स्थिति देखी, वैसे ही हम क्या करेंगे, इसमें भी स्थिति का वर्णन करेंगे। और इसके लिए हमारे पास सबसे ऑथेंटिक डेटा होता है असर की रिपोर्ट, जो चार साल में एक बार आती है। असर की रिपोर्ट जो है सरकार भी मानती है क्योंकि ग्राउंड लेवल पर जाकर वो लोग काम करते हैं। तो हम जो डेटा लिख रहे हैं वो असर की रिपोर्ट के अनुसार लिख रहे हैं। और हमने क्या लिखा है, प्राथमिक शिक्षा की स्थिति। तो प्राथमिक शिक्षा की स्थिति को हमने कई खंडों में बांट दिया, जैसे बच्चों की पढ़ने सीखने की क्षमता, नामांकन कितना है और विद्यालय की क्या स्थिति है। तो भाई अगर बच्चों में पढ़ने सीखने की क्षमता की बात करें तो देख सकते हैं जो बुनियादी क्षमता है वो क्षमता 2012 के पूर्व स्तर पर ही है। कक्षा आठवीं का जो बच्चे हैं 7.5 बच्चे जो है एक शब्द भी नहीं पढ़ पा रहे। कक्षा आठवीं के 40 बच्चे अंग्रेजी के सरल वाक्य भी नहीं पढ़ पा रहे। और एक इसका कारण ये क्यों हुआ, इसका कारण भी जान लीजिए। 2009 में हम क्या देखते हैं, निःशुल्क शिक्षा का अधिकार आता है और हमने रख दिया आठवीं तक कोई बच्चा फेल नहीं होगा। उसी का परिणाम है कि बच्चे सीधे जाके नवी में पढ़ते हैं। और हाँ ध्यान रखना, नवी के बाद ही हम देख सकते हैं ड्रॉप आउट दर सबसे ज़्यादा हाइक होती है और टेंथ के बाद तो सबसे ज़्यादा है। नवी के बाद व आठवीं के बाद ड्रॉप आउट दर बढ़ती है। आठवीं तक हमारे यहाँ ड्रॉप आउट दर सही चल रही है, 1.5 ही देखेंगे हम, ठीक है, 1.5 बच्चे क्या वंचित हैं। लेकिन अगर देखिए 15 वर्षों में पंचानवे परसेंट से ऊपर हो गया, मतलब हम आठवीं तक तो बच्चों को पढ़ा पा रहे हैं, नामांकन सही हो रहा है। आठवीं के बाद बच्चे पढ़े नहीं होते हैं आठ साल आठवीं तक, तो क्या हो जाते हैं, एकदम से फेल हो जाते हैं, वो पढ़ना छोड़ देते हैं, फिर चाय की टपरी पे काम धंधा किसानी ये करने लगते हैं, उन्हें समझ में आ जाता है ये हमारे बस की बात है नहीं। इसके बाद जो ड्रॉप आउट दर बढ़ती है वो टेंथ के बाद बढ़ती है। और बालिकाओं में भी अगर देखेंगे तो टेंथ के बाद भी बढ़ती है और ट्वेल्थ के बाद सर्वाधिक आता है। ओवरऑल अगर देखा जाए तो बच्चे जो है आठवीं के बाद छोड़ रहे हैं और दसवीं के बाद छोड़ रहे हैं, लेकिन बालिकाएं जो हैं ट्वेल्थ के बाद सबसे ज़्यादा एकदम से गिरावट आती है, क्योंकि बालिकाओं को ट्वेल्थ के बाद शिक्षा देना हम अनिवार्य नहीं समझते। अगर 2022 की बात करें तो अंठानवे परसेंट नामांकन हो चुके हैं, इसका मतलब हम नामांकन पे तो अच्छी स्थिति में पहुंच गए। जब हमने स्थिति पूछा है तो हम स्थिति में नकारात्मक नहीं बताएंगे, सकारात्मक भी बताएंगे। भाई स्थिति पूछी है हम तो स्थिति बताएंगे, कोई नकारात्मक नहीं, कोई सकारात्मक नहीं, जो है वो ये है भाई इतने हैं, इतने व्यक्ति आ रहे हैं, इतने स्टूडेंट आ रहे हैं, ये विद्यालय की स्थिति है। इसमें नकारात्मक और सकारात्मक की कोई स्थिति की जरूरत ही नहीं है। क्लियर है? अब 11 से 14 आयु की स्कूल में अनामांकित लड़कियों का अनुपात जो है 2022 में 2% तथा 15 से 16 आयु वर्ग में 7.9 रह गया, गिर गया। देखिए 11 से 14 आयु, आठवीं क्लास, आठवीं के बाद क्या है, नामांकन घट जाएगा। अनामांकित लड़कियों का सर्वाधिक अनुपात कहाँ है? मध्य प्रदेश में। मतलब सबसे कम जो लड़कियां हैं वो आ, जिनका नामांकन किसी भी विद्यालय में नहीं है वो कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। अब विद्यालय की स्थिति देख लेते हैं। विद्यालय आप सब जानते हैं कि विद्यालय में अब संरचना नहीं है, टीचरों में पढ़ाने की क्षमता नहीं है, इसके बाद गुणवत्ता भी नहीं है। अब समय इसके बाद अगर देखेंगे तो उपस्थिति भी टीचरों की नहीं है। हम देख सकते हैं टीचर कोई बनना इसलिए चाहता है कि उसको स्कूल जाना ना पड़े। तो देखिए पेयजल की उपलब्धता छिहत्तर परसेंट है, औसत शिक्षक उपस्थिति सत्तासी परसेंट है और लड़कियों के लिए शौचालय युक्त जो विद्यालय है वो सिक्सटी एट परसेंट है। अब जो सुधार हेतु अगर हम प्रयास देखें तो प्रयासों में दो प्रयास मुख्य तौर पर अगर हम देखें तो संवैधानिक क्या है और वैधानिक क्या है। देखिए संवैधानिक में हम देख सकते हैं कि जितने भी अनुच्छेद हैं शिक्षा से संबंधित उनको रख दे दिए, जैसे इक्कीस ए छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ा गया, पैंतालीस है और इक्यावन का है। वैधानिक में हम निःशुल्क शिक्षा का अधिकार दो हज़ार नौ आया, ये सबसे ज़्यादा जरूरी होता है। नीतिगत दो प्रयास किए गए, सबसे ज़्यादा अगर देखे जाए तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी आई थी और राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस आई थी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस पर इस बार इलेवन मार्क आया है और आगे भी आ सकता है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में स्कूलों के लिए क्या प्रावधान है, प्राथमिक शिक्षा के लिए क्या प्रावधान है, और शिक्षा का जो स्ट्रक्चर इन्होंने बनाया है वो किस प्रकार का, यह भी क्वेश्चन बनेगा। तो राष्ट्रीय शिक्षा नीति अगर बात करें तो जीडीपी पे छः परसेंट की बात करती है, जो पहले भी हो चुकी है। प्राथमिक शिक्षा सबसे ज़्यादा जो महत्वपूर्ण है मातृभाषा में देने की बात करती है। और दो हज़ार तीस तक क्या है, सर्वव्यापीकरण। हम देख सकते हैं स्कूली शिक्षा का, प्राथमिक शिक्षा का दो हज़ार तीस तक और दो हज़ार पैंतीस तक क्या होगा, उच्चतर शिक्षा का। और इन्होंने संरचना क्या बना दी, five plus three plus three plus four. पहले टेन प्लस टू होती थी जो इन्होंने खत्म कर दी, ठीक है। और जो बारह वर्ष का जो फॉर्मूला दिया था कि बच्चों को कम से कम कॉलेज आने से पहले बारह वर्ष पहले स्कूल में पढ़ना चाहिए, कक्षा एक से गिना जाता, नर्सरी उसमें जोड़ा नहीं जाता। ये राधा कृष्णन आयोग आया था जो विद्यालयों में विद्यालय शिक्षा में सुधार करने के लिए उन्नीस सौ अड़तालीस में बना, उसने दिया, ठीक है। अब इससे संबंधित हम योजनागत प्रयास देखेंगे तो योजनागत प्रयास हम दो स्तरों पर बांट सकते हैं, एक तो केंद्र, एक मध्य प्रदेश। तो हम केंद्र में कुछ योजनाएं देख लेते हैं, जैसे मध्याह्न भोजन उन्नीस सौ पंचानवे में आता है। ये नामांकन बढ़ाने के लिए मुख्य उद्देश्य इनका था कि नामांकन और बच्चों में पोषण, ये दो कारण थे मध्याह्न भोजन के। और ये सुप्रीम कोर्ट के एक आदेश के बाद सरकार द्वारा शुरू की गई। सर्व शिक्षा अभियान क्या है, विद्यालय में प्रवेश बढ़ाने, नामांकन, ड्रॉप आउट दर को कम करना और नामांकन बढ़ाना, दो हज़ार एक में लाया गया।
बालिकाओं के लिए शिक्षा के लिए कार्यक्रम 2003 में शुरू किया गया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हम बता ही चुके हैं। समग्र शिक्षा जो है नई शिक्षा नीति के लिए अभी लाया गया है पालन के लिए। और प्रधानमंत्री पोषण शक्ति निर्माण योजना जो है बच्चों में पोषण की बढ़ाने और पोषण के साथ साथ उनमें नामांकन बढ़ाने के लिए चालू की गई है। मध्य प्रदेश में राजीव गांधी प्राथमिक शिक्षा मिशन है जो उन्नीस सौ चौरानवे में शुरू की जाती है। शिक्षा गारंटी योजना है जो उन्नीस सौ सत्तानवे में शुरू की जाती है। और स्कूल चले हम अभियान है जो शाला छोड़ने की दर को कम करने के लिए। आपको दीवारों पर स्लोगन देखने को मिल जाएगा, स्कूल चले हम। शंखनाद योजना है आदिवासी क्षेत्रों के लिए, शंखनाद में जो है स्कूलों की भागीदारी गांव के विकास में किस तरीके से हो सकती है, इसके लिए शंखनाद योजना चलाई गई। पालक शिक्षक संघ है और हेड स्टार्ट है, ये कंप्यूटर वितरण के लिए था कि गांव में कंप्यूटर शिक्षा जो है दी जानी चाहिए। अब हम देखिए निष्कर्ष 11 मार्क में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है, एक निष्कर्ष एक है भूमिका। आप सबसे पहले किसी लड़की, जैसे हम देखते हैं कि शादी ब्याह के लिए कोई लड़का देखने जाता है, कोई लड़की देखने जाता है, तो सबसे पहले देखते हैं साहब उसकी शक्ल सूरत क्या है, फिर उसके आचार विचार देखेंगे। तो बस ऐसे ही मान लो कि शक्ल सूरत किसी भी 11 मार्क की क्या होती है, उसकी भूमिका और निष्कर्ष। अंदर के आचार विचार तो हम देख ही लेंगे। तो हमें क्या करना है, भूमिका और निष्कर्ष बहुत अच्छे रखने हैं। हमारा निष्कर्ष क्या है, प्राथमिक शिक्षा हेतु अनेक प्रयास किए गए लेकिन ऐच्छिक परिणाम आज तक हम नहीं देख पाते। क्लियर मेंशन की ऐच्छिक परिणाम नहीं है हमारे पास। और अगर हमने नवीन शिक्षा नीति 2020 का सही से पालन कर दिया तो हो सकता है हमें जो ऐच्छिक परिणाम है मिल जाए। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। महिलाओं को घर और कार्यस्थल पर किन समस्याओं का सामना करना पड़ता है? तो भाई महिलाओं को तो बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इन्हें दोहरी मार झेलनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि हमारा समाज जो है एक्सेप्ट नहीं करता। एक कत, एक बहुत बढ़िया स्टोरी है कि जब भगवान बुद्ध यशोधरा से मिलने आते हैं तो वो कहती हैं कि क्या मैं आपके कार्य में भागीदार नहीं हो सकती थी, आपको अध्यात्म लेना था, ये सब ईश्वर की प्राप्ति करनी थी, जो भी था, क्या आप मेरे साथ नहीं कर सकते थे? तो भगवान बुद्ध ने कहा कि मैं कर तो लेता, लेकिन हमेशा तुमसे हार, अब तक हारा हूं तो यहां पर भी हार जाता। पुरुष को पता है महिलाएं जो हैं हमसे ज़्यादा सक्षम हैं, चाहे वो किसी भी प्रकार से हों। जब मासिक धर्म होता है तो पुरुष से ज़्यादा कितना दर्द झेलती हैं, पुरुष नहीं झेल सकता।
महिलाएं जो हैं नौकरी के बाद भी बच्चों का पालन करती हैं, घर के लिए खाना बनाती हैं, उसके बाद भी पुरुष से ये नहीं कहती हाँ इतना हमने किया। पुरुष अगर दो दिन भी कार्य कर लेता है तो कह देता है हाँ मैंने किया। तो ये जो समस्या है हमारी पितृसत्तात्मक समाज के लिए है। तो पितृसत्तात्मक समाज के कारण हमें ये जो समस्याएं सारी की सारी पितृसत्तात्मक ही हैं। इसलिए हम अगर समस्या में अगर कोई भी लिखेंगे तो हम क्लियर मेंशन करेंगे साहब इनकी समस्या इनकी नहीं है, इनकी समस्या जो है इनके पितृसत्तात्मक समाज के लिए दी, कारण दी हुई है। अब क्या क्या समस्याएं अगर घरेलू स्तर पर देखी जाए तो देखिए, सबसे बड़ी जो समस्या है घरेलू हिंसा की है, दहेज प्रताड़ना है, कुपोषण से ग्रस्तता है। सबसे ज़्यादा पचास परसेंट महिलाएं जो हैं एनीमिया से ग्रसित होती हैं। आर्थिक निर्भरता है, पति पर निर्भर है, यौन हिंसा है, पुनर्विवाह है, पुनर्विवाह नहीं होते कई बार, ठीक है। बाल विवाह, बेमेल विवाह। बेमेल विवाह का अर्थ है कि पति की उम्र चालीस है, आप देख सकते हो बहुत सारे मंत्रियां भी आप देखोगे, बड़े बड़े नेता भी कर रहे हैं, बिजनेसमैन भी कर रहे हैं। चालीस वर्ष है और लड़की की उम्र बीस वर्ष की है, इसे कहते हैं बेमेल विवाह। इस पर बहुत अच्छा जो उपन्यास लिखा है और बहुत अच्छे से इन्होंने लिख प्रस्तुत किया है, वो है गोदान में, ठीक है, गोदान में प्रेमचंद ने। पर्दा प्रथा है, लिंग चयनात्मक गर्भपात है और अनैतिक व्यापार है। कार्यस्थल पर हम देख सकते हैं निम्न मजदूरी है, कार्य की कठिन दशाएं हैं, छेड़छाड़ है, असामाजिक तत्वों की से सुरक्षा की समस्या है। देख आप कई बार रेड भी देखोगे कि जो है बॉस घूरता रहता है, तो हरेसमेंट, ठीक है, आवास की समस्या, यातायात की है, यौन पीड़न और मानसिक प्रताड़ना है। ये सब चीज़ें हमें कहाँ पर कार्यस्थल पर देखने को मिलेगी। अब भाई इनके कल्याण हेतु जो है क्या क्या प्रयास हैं, तो संविधान ही कुछ प्रावधान करता है। संविधान में कुछ आर्टिकल्स रखे गए हैं महिलाओं के लिए विशेष प्रावधान के लिए। देखिए पंद्रह तीन क्लियर स्पष्ट बात करता है कि महिलाओं के लिए विशेष कानून कोई भी राज्य बना सकता है और ये किसी भी प्रकार का लिंग के आधार पर विभेद नहीं माना जाएगा, ठीक है। लिंग के आधार पर रोजगार में विभेद नहीं होगा। अनुच्छेद उन्नीस कहता है स्वतंत्रता का अधिकार है, स्वतंत्रता के अधिकार में सभी लोगों को स्वतंत्रता का अधिकार होगा। महिला गरिमा हेतु प्रावधान है, इसका मतलब अनुच्छेद चौबीस में कहा गया है कि किसी भी व्यक्ति का व्यापार नहीं होगा वस्तु की तरह। और उनतालीस का और उनतालीस क में क्या कहा गया है, उनतालीस क में कहा गया है जीविका के पर्याप्त साधन सभी लोगों को मिलेंगे। उनतालीस घ में कहा गया है कि जो वेतन है वो पुरुषों के समान मिलेगा, मतलब वेतन में क्या नहीं होगी, भेदभाव नहीं होगा। और उनतालीस अनुच्छेद बयालीस में कहा गया है प्रसूति सहायता, जो अब प्रसूति सहायता कितनी कर दी गई है, चौबीस सप्ताह। क्लियर है। अब वैधानिक प्रयास देख लेते हैं भाई। हिंदू विवाह अधिनियम उन्नीस सौ पचपन आता है। इसके बाद हम देखेंगे एक और है इसमें, आप ऐड कर लेना, उत्तराधिकार अधिनियम। उत्तराधिकार अधिनियम आता है उन्नीस सौ छप्पन में, ठीक है। उन्नीस सौ छप्पन में उत्तराधिकार अधिनियम आता है और दो हज़ार छह में इसमें परिवर्तन किए गए और महिलाओं को कोपार्सनरी मतलब जो पैतृक संपत्ति होती है उसमें भी अधिकार मिल गया। पिता की संपत्ति में तो था ही, अब दादा की संपत्ति में या फिर पूर्वजों की संपत्ति में भी महिला को अधिकार मिल गया। इसको कहते हैं कोपार्सनरी। अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम है उन्नीस सौ छप्पन में आता है। दहेज प्रतिषेध अधिनियम है उन्नीस सौ इकसठ। इसके साथ साथ हम देख सकते हैं आईपीसी की एक सेक्शन है फोर नाइन्टी एट ए। ये क्या कहती है, अगर आप किसी भी प्रकार से प्रताड़ित किए जाते हैं महिला घर परिवार के द्वारा, नाते रिश्तेदार जैसे माता या फिर पति की जो बहन है उनके द्वारा, तो आपको तीन साल तक की सजा मिलेगी। कमीशन ऑफ सती एक्ट है, सती एक्ट को समाप्त करने के लिए घरेलू हिंसा से संरक्षण के लिए दो हज़ार पाँच में अधिनियम आता है। आयोग बनाया जाता है उन्नीस सौ नब्बे में और उन्नीस सौ बानवे में ये कार्य करने लगता है। मध्य प्रदेश में भी स्पेशल कानून है। महिलाओं का स्त्री अशिष्ट प्रतिषेध अधिनियम है। इसके बाद कार्यस्थल पर महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न रोकथाम निषेध अधिनियम दो हज़ार तेरह और ये विशाखा गाइडलाइन के बाद में आया। अब इनसे संबंधित कुछ योजनाएं भी चल रही हैं भाई। तो अगर आप इस तरीके का फॉर्मेट रखोगे, ये जो पे जो सॉल्यूशन है वो हमारी कॉपी होती है उसी तरीके से बनाया जाता है, ब्लैंक पेपर पे नहीं बनाती, और ये सब चीज़ें उसमें आ जाती हैं। तो आप ध्यान रखना, फॉर्मेट का यूज करना है। जितना अच्छा आपका फॉर्मेट होगा उतनी आप जो है अपने उत्तर को रुचिकर बना दोगे, और जो रुचिकर है वही चलेगा। क्लियर है? देखिए अब कुछ योजनाएं, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ है, वन स्टॉप सेंटर स्कीम है, महिला शक्ति केंद्र योजना है, महिला ई हाट है, उज्ज्वला है, सुरक्षित मातृत्व अवकाश, सुमन योजना, सुनन नहीं है सुमन योजना है, लाडली लक्ष्मी योजना है, महिला उद्धार गृह है, लाडली बहना योजना है, मुख्यमंत्री कन्या विवाह योजना है और नारी सम्मान योजना है। ये क्या है योजनागत। हम इनको डिटेल में नहीं लिख सकते क्योंकि डिटेल में लिखेंगे तो केवल योजना ही योजना क्या हो जाएंगी, इलेवन मार्क ले जाएंगे। अगर योजनागत प्रयास पूछा गया है उसमें स्पेशली, तब हम योजना लिखेंगे, स्पेशली पूछा है तब, अगर नहीं पूछा स्पेशली तब हम नहीं लिखेंगे, सारे डायमेंशन लिखेंगे फिर।
अब देखिए कुछ कार्यक्रम भी हमने लिखे हैं, तेजस्विनी कार्यक्रम, संवेदना कार्यक्रम, ममत्व मेला, महिला नीति 2015 मध्य प्रदेश की नीति है ये। क्लियर है। अब देखिए, अब हमने निष्कर्ष क्या दिया है, भारत सरकार और मध्य प्रदेश सरकार द्वारा बहुत सारे प्रयास किए जा रहे हैं, इनके बावजूद भी महिलाओं की स्थिति में अपेक्षाकृत सुधार नहीं है। अतः सशक्तिकरण हेतु सामाजिक नजरिया बदलने की सर्वाधिक आवश्यकता है। क्योंकि हम देख सकते हैं जो समस्या है वो पितृसत्तात्मक की समस्या है, तो जब तक हम समाज को नहीं बदलेंगे तब तक इनकी समस्या भी निराकरण नहीं हो पाएगी। अब विवाह क्या है भाई? विवाह क्वेश्चन है, विवाह का अर्थ समझाइए, विवाह के प्रकारों का वर्णन कीजिए, कौन कौन सी विधियां जो हैं प्रचलित हैं। अब देखिए, विवाह दो अर्थों में लेते हैं हम। पहला अर्थ है वह क्रिया, संस्कार, विधि या पद्धति जिसमें पति पत्नी स्थायी संबंधों का निर्माण होता है, और ये परिभाषा जो है हिंदू विवाह के अनुसार है। ठीक है, हिंदू विवाह में जो विवाह होता है वो संस्कार होता है, जबकि ईसाई और मुस्लिमों में जो विवाह होता है वो एक कॉन्ट्रैक्ट होता है। इसलिए हमारे यहाँ पहले तलाक का कॉन्सेप्ट नहीं होता था, जबकि तलाक जो है यहाँ हम देख सकते हैं बाद में आया। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के द्वारा आया। उन्नीस हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 5 विवाह करवाती है तो धारा 13 तलाक करवा देती है। ईसाइयों में और मुस्लिमों में कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड होता है, इसलिए हम देख सकते हैं तलाक, उल बिद्दत, ये सब चीज़ें जो है मुस्लिमों में क्या है, परंपराओं का भाग रही हैं शुरू से ही, क्योंकि वहाँ कॉन्ट्रैक्ट है, तोड़ सकते हो आप। अब दूसरा अगर अर्थ ले सकते हैं, प्रचलित एवं स्वीकृत विधियां द्वारा स्थापित किया जाने वाला दाम्पत्य संबंध और पारिवारिक जीवन। ठीक है, अब के एम कपाड़िया ने भी एक परिभाषा दी है, लेकिन ये हिंदू विवाह के संबंध में दी है, और हम विवाह के जो प्रकार की बात कर रहे हैं वो सामान्यतः हिंदू विवाह के विवाह की ही बात कर रहे हैं। तो पुरुष और स्त्री के बीच स्थापित होने वाला मान्य प्रताप, मान्यता प्राप्त संबंध है, जिसका उद्देश्य धर्म, रति और कुछ दूसरे दायित्वों का निर्वहन करना है। अब देखिए विवाह के प्रकार, एक होता है एक पति विवाह, एक होता है बहुपति विवाह, अब बहु विवाह और एक विवाह। एक विवाह में क्या होता है कि आप एक बार में आपका एक पति या पत्नी होगा। बहु विवाह में आपके क्या हो सकते हैं, अनेक पत्नियां भी हो सकती हैं और अनेक पति भी हो सकते हैं। अब देखिए जोड़ा विवाह को क्या होता है, जो सामान्य होता है, पति पति पत्नी बन जाते हैं, ठीक है। इसके बाद मनोजनी विवाह होता है जिसमें पति जो है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर मान सकते हैं उसको कि भाई पत्नी पति जो है एक अन्य कोई पत्नी भी रख रहा हो, ठीक है। लेकिन अगर बात करें वो कैसी होगी, वैधानिक नहीं होगी, उसका राशन कार्ड में नाम नहीं होगा। नाम किसका होगा, जो एक ही पत्नी, अगर हिंदुओं की बात करें। बहुपति विवाह में क्या है, एक पत्नी है, पति चार पांच हैं, जैसे महाभारत में हम देख सकते हैं पांडुपुत्रों की द्रौपदी क्या थी, एक थी, पांडुपुत्र पांच थे, ठीक है। भ्रातृत्व और उनका जो विवाह था कैसा था, भ्रातक विवाह था, इसका मतलब जो पति होंगे वो भाई ही होंगे। अब भ्रातक विवाह का अर्थ है कि भाई नहीं है, कोई अन्य भी पति हो सकते हैं, चार तीन चार जो भी है, एक से अधिक होने चाहिए। बहुपत्नी का हम देख सकते हैं कि <clears throat> एक व्यक्ति की बहुत सारी पत्नियां हैं जो मुस्लिमों में प्रचलित हैं, और समूह विवाह में क्या होता है, एक साथ दो चार छह लोग, दो चार छह लोगों से शादी कर लेता है। हम प्लेटो के विवाह को इस तरीके का मान सकते हैं। अब देखिए, अब हम देख लेते हैं विवाह के प्रकार। तो विवाह के प्रकार जो परंपरागत विधियां जो चल रही हैं वो कौन कौन सी हैं भाई? भारत में प्रचलित परंपरागत विवाह पद्धतियां। ब्रह्म विवाह सबसे ज़्यादा अच्छा माना जाता है और वो चलता भी है, जिसमें पिता जो है अपनी पुत्री के लिए वर ढूंढता है, सामान्य समाज में यही प्रचलित है। इसके बाद दैव विवाह है, पुरोहित को धार्मिक कार्य करने के बदले क्या दे देते थे, कन्यादान में दे देते थे। यहाँ पे कन्या के लिए दान शब्द यूज हुआ होगा, कन्यादान होता था, ठीक है। आर्य विवाह होता कि भाई जब ऋषि मुनि वगैरह काम नहीं करते थे, उनको विवाह भी नहीं करना है, अब भाई उन्हें विवाह करना है तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा कि आपको ये साबित करना पड़ेगा कि हाँ आप पैसे कुछ कमा सकते हो और अपनी पत्नी का जो है गुजारा भत्ता भी कर सकते हो। तो अब आप क्या करोगे, पहले आप कुछ कमा के दिखाओगे, उसके बाद विवाह करोगे। जैसे कि भाई आपको दे दिया कि भाई पहले क्या बैलों की गाय की ज़्यादा महत्व होता था, तो आप गाय खरीद के दे दो या बैल का जोड़ा दे दो, तो हम समझ लेंगे हाँ आप कमा खाओ कमा सकते हो और हमारी पुत्री का क्या रख भरण पोषण कर सकते हो। इसलिए हम कहते हैं आर्य विवाह प्रचलित था। प्रजापत्य विवाह है, वर द्वारा कन्या से विवाह की याचना की जाती थी।
इसके बाद असुर विवाह है, ये कन्या मूल चुकाने के पश्चात संपन्न होता है, ठीक है, कुछ जनजातियों में आज भी प्रचलित है। गांधर्व विवाह है, जिसको हम प्रेम विवाह कहते हैं, भाई लड़के लड़कियों में प्यार हुआ और विवाह कर लिया, ठीक है। इसके बाद राक्षस विवाह है, कन्या का अपहरण करके किया जाता था। इसके बाद हम देखेंगे पैसा सबसे ज़्यादा निष्कृष्ट जो विवाह माना जाता है वो यही है। हम कई मूवियों में भी देख चुके हैं कि आ, कुछ घटनाएं ऐसी होती हैं कि गांव के कुछ व्यक्ति क्या कर लेता है, उसके साथ रेप कर देता है और फिर गांव मिलकर क्या कर देता है, उसके साथ विवाह करवा देता है, ठीक है। तो उसको हम क्या मानेंगे, पैशाच विवाह की श्रेणी में रखते हैं। देखिए इसमें लिखा हुआ है, सोई हुई या धोखा देकर किसी स्त्री से यौन संबंध स्थापित करने के पश्चात किया जाने वाला विवाह। बहुत सारी मूवियों में आपको देखने को मिल जाएगा। एक सूर्यवंशम में भी शायद ऐसा ही कुछ होता है। अब हमारा क्वेश्चन है सामुदायिक विकास कार्यक्रम की क्या करनी है, हमें व्याख्या करनी है। देखिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो है उन्नीस सौ बावन में शुरू होता है और उद्देश्य होता है समाज का उत्थान करना, जिसमें समाज की ही भागीदारी हो। समाज की भागीदारी के द्वारा समाज का क्या करना है, विकास करना है। और ये उसका उद्देश्य था ग्रामीण समाज का विकास करना, केवल आर्थिक नहीं, सभी तरीके से। तो बहुत सारी इस बार ये क्वेश्चन आया था पीएम आवास योजना, तो हम देखेंगे इसमें ही सामुदायिक विकास कार्यक्रम को क्रियान्वित करने के लिए या फिर उस कार्यक्रम को अचीव करने के लिए कुछ योजनाएं चल रही हैं जो ग्रामीण मंत्रालय द्वारा चलाई जा रही हैं, जैसे मनरेगा और पीएम आवास योजना ग्रामीण, जो इस बार पूछा भी गया। चलिए अब देखिए सामुदायिक विकास कार्यक्रम क्या है। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को अमेरिका की सहायता से ग्रामीण विकास हेतु शुरू किया गया, ठीक है। अब इसके मूल्य क्या क्या है, अध्ययन करना है, सहयोग की भावना विकसित करनी है, समानता का भाव लाना है, सद्भावना सहभागिता बढ़ानी है सभी लोगों की, और सामाजिक न्याय स्थापित करना है। अब चूंकि हमने क्या किया है, क्वेश्चन है हमारा विस्तृत व्याख्या कीजिए, और विस्तृत व्याख्या में तो हम सब कुछ लिखेंगे जितने भी डायमेंशन हमारे पास हैं। इसके बाद हमारे देखिए उद्देश्य क्या है भाई, इसके उद्देश्य है गांव में उत्तरदायी तथा कुशल नेतृत्व का क्या करना है, विकास करना है, ग्रामीण जनता के मानसिक दृष्टिकोण में परिवर्तन लाना है, ग्रामीण समुदाय के जन स्वास्थ्य तथा स्वास्थ्य पर क्या देना है, ध्यान देना है।
आर्थिक स्तर ऊंचा उठाना है और कुटीर एवं लघु उद्योगों को प्रोत्साहित करना है। अब विशेषता क्या है भाई इसके, कुछ विशेषताएं देखिए कि विभिन्न विभागों के मध्य समन्वय होता है, क्योंकि इसके कार्यक्रम के तहत विभिन्न प्रकार की योजनाएं चल रही होती हैं। क्षेत्रीय स्तर पर विकास का केंद्रीकरण करना है, जन सहयोग पर आधारित है और सामाजिक जीवन के समस्त पक्षों का क्या होता है, समावेश होता है। अब इसका कुछ संगठन है जिसको संगठन जो है क्रियान्वित करवाता है इसको। अगर हम केंद्रीय स्तर पर देखें तो केंद्र सरकार है, राज्य स्तर और मुख्य तौर पर ये क्या है, राज्य सरकार द्वारा संचालित कार्यक्रम है, क्योंकि मुख्य भागीदारी राज्यों की होती है, बिना राज्यों की भागीदारी के कार्य नहीं कर सकते। और सामुदायिक विकास कार्यक्रम को लागू करने के लिए अच्छे तौर पर अच्छे से कि ताकि गांव का सर्वांगीण विकास हो सके। ऐसा नहीं कि केवल अवसंरचना अच्छी हो गई, उनका विकास ऐसा नहीं है कि केवल और केवल सड़कें बना दी हमने। हमारा उद्देश्य यह भी है कि वो कृषि को भी किस प्रकार से कर रहे हैं, उनके इस गांव का सामाजिक ढांचा कैसा है, वो सुधर रहा है कि नहीं सुधर रहा है, उनकी सोच बदल रही है नहीं बदल रही है, वो पर्यावरण के संबंध में क्या सोचें, ये सब भी सामुदायिक विकास कार्यक्रम के लक्ष्य हैं। अब इनको क्रियान्वित करने के लिए पूरी की पूरी जो भागीदारी है वो राज्य सरकार की होती है, ठीक है, केंद्र सरकार की भी है और राज्य सरकार की भी है। अब हम देख सकते हैं पंचायती राज आने के बाद इसको तीन खंडों में और विभाजित कर सकते हैं, जिला स्तर, खंड स्तर और ग्राम स्तर। ग्राम सेवक पे सब ग्राम स्तर पे हम देखेंगे ग्राम सेवक की सबसे ज़्यादा भागीदारी होती है, जो कहते हैं सात आठ गांवों के बीच में एक ग्राम सेवक नियुक्त किया जाएगा। अब देखिए अब देखिए कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम को क्रियान्वित करने के लिए कौन कौन सी योजना है। योजनाएं बहुत सारी हैं और ध्यान रखना कि ये जो योजना है वो किस मंत्रालय के अंतर्गत चलाई जाएंगी। ये सारी योजनाएं जो हैं ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत चलाई जाएंगी। और इस बार जो क्वेश्चन आया प्रधानमंत्री आवास योजना, तो मनरेगा है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन है, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है, राष्ट्रीय सामाजिक सहायता कार्यक्रम है, आदर्श ग्राम योजना है, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना है और ग्रामीण स्वरोजगार प्रशिक्षण संस्थान है। ये सब योजनाएं क्यों हैं, ग्रामीण सामुदायिक विकास कार्यक्रम के लिए ही चल रही हैं। अब हम देखेंगे कि इसमें इसके घटक कौन कौन से हैं। हम तीन चार डायमेंशन दे चुके हैं। हम जितने डायमेंशन इलेवन मार्क में अगर व्याख्या टिप्पणी समझाइए में दे सकते हैं, आपका उत्तर जो है उतना ही बेहतरीन हो जाएगा। अगर आप जो है हाईएस्ट मार्किंग लाना चाहते हो 11 में से 8 नंबर, तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो है डायमेंशन देने होंगे। अब देखिए घटक कौन कौन से, रोजगार है भाई, रोजगार के क्षेत्र में रोजगार बढ़ाना है, सिंचाई सुविधा बढ़ानी है, शिक्षा बढ़ाना है, स्वास्थ्य सही करना है, समाज कल्याण के कार्य करना है, आवास की सुविधा देनी है। पीएम आवास योजना आ चुका है एक घटक के तौर, ठीक है। अब हम इसकी मूल्यांकन देखें तो भाई मूल्यांकन तो ये है कि ये प्रॉपर तरीके से चला नहीं और आज तक इसके परिणाम अच्छे आए नहीं, ठीक है। इसका मूल्यांकन करना आसान भी नहीं है क्योंकि बहुत बड़े पैमाने पर शुरू किया गया, छोटी एक योजना होती तो उसका मूल्यांकन आसानी से कर सकते थे, जैसे मनरेगा का कर लेते हैं। ये यो, इसमें बहुत सारी योजनाएं हैं, लोगों की भागीदारी है, तो मूल्यांकन करना कैसा है, कठिन है। संगठन के किसी भी स्तर पर आधारभूत सिद्धांतों का अभाव है, कार्यकर्ता में सेवा मनोवृत्ति का अभाव है। इसका उद्देश्य सहभागिता बढ़ाना था सामुदायिक विकास कार्यक्रम का, लेकिन हम जो है वहीं फ्लॉप हो गए और हम ऐसा करने में विफल हैं। अभी विभिन्न विभागों के अधिकारियों के मध्य समन्वय का अभाव रहा और ग्रामोद्योग से संबंधित कार्यक्रम सफल नहीं हो पाए। अगला क्वेश्चन हम देखें, परिवार कल्याण से क्या समझते हैं भाई? परिवार कल्याण क्या है? हम दो हमारे दो, यही परिवार कल्याण है। इसी को हम परिवार नियोजन कह देते हैं कि हम जो है दंपत्ति जो है आपस में सलाह मशवरा करके क्या है, क्या करें कि हमें कब बच्चे करने हैं, कितने बच्चे करने हैं, किनका हम पालन पोषण कर सकते हैं, यही परिवार कल्याण है सीधे अर्थों में। अगर हम परिभाषा के तौर पर देखें तो परिवार को नियोजित करना या सीमित करना क्या है, परिवार कल्याण है। और परिवार में केवल पति पत्नी और बच्चे आएंगे, ऐसा नहीं है आपके फूफा आ गए, बुआ आ गई, दादा आ गए, दा, नहीं, केवल पति पत्नी, हम दो हमारे दो, यही परिवार कल्याण है। क्लियर है? चलिए अब देखते हैं कि भाई परिवार कल्याण कार्यक्रम की जो शुरुआत होती है, हम सबको पता है उन्नीस सौ बावन होती है, और परिवार कल्याण जो नाम कर दिया जाता है उन्नीस सौ सतहत्तर में हम देख सकते हैं कि जनता दल की सरकार आती है, पिछहत्तर में आ जाती है सरकार, तो सतहत्तर में नाम परिवर्तित कर देती है, ठीक है, सॉरी सतहत्तर में ही सरकार आती है और सरकार आते ही क्या कर देती है, परिवार कल्याण कार्यक्रम इनका नाम कर देती है, ठीक है। मोरारजी देसाई के नेतृत्व में ये सरकार बनती है। भाई उद्देश्य क्या थे इसके?
परिवार नियोजन के या परिवार कल्याण के, तो कहीं भी अगर परिवार कल्याण आ जाए तब भी आपको वही लिखना है, परिवार नियोजन से संबंधित, और परिवार नियोजन आ जाए तब भी वही लिखना है। भ्रमित ना हो कि अलग अलग हो गए भाई। देखिए, अवांछित बच्चों के जन्म को क्या करना है, रोकना है, क्योंकि जानकारी होती नहीं है। हम देख सकते हैं अवांछित बच्चे मजदूर वर्ग में और ग्रामीण क्षेत्र में सर्वाधिक होते हैं। तो शिक्षा नहीं है उनको कि कितने बच्चे क्या करने हैं, कितना हमें गैप रखना है बच्चों में। हम देख सकते हैं कि एक एक साल के गैप में दो दो चार चार बच्चे हो गए। फौज चली, ग्यारह की टीम बन चुकी है, अब उसको विपक्षी की टीम भी बनाना है, उद्देश्य ये हो रहा है। तो इसका क्या है, अवांछित बच्चे होते हैं, वो चाहते नहीं है लेकिन हो गए, ठीक है, अल्लाह की देन है या भगवान की देन है, कह कह के। अब देखिए, वांछित बच्चों को जन्म देना है, बच्चों की संख्या निर्धारित करना है, दो हम दो हमारे दो, बच्चों के मध्य अंतराल को रखना है कम से कम तीन वर्ष, ठीक है। जन्म की आयु में संतुलन, क्योंकि बच्चे जो है सर्वाधिक जो है बीस से पच्चीस आयु की महिलाओं जो अच्छे से दे पाती हैं, इसके बाद बहुत सारी समस्याएं उनको होने लगती हैं। बीस साल से अगर छोटी आ, महिला जो है बालक अगर पैदा हो रहा है तो भी दिक्कत है, क्योंकि कुपोषण की संख्या समस्या आ जाती है, एनीमिया की समस्या हो जाती है। पैंतीस के बाद बच्चे जो है बहुत रेयर, मतलब बहुत सारी कठिनाइयों के साथ होते हैं, जो महिलाएं होंगी वो सब जानती हैं। जनसंख्या के गुणात्मक सुधार करना है और परिवार कल्याण कार्यक्रम से परिवारों में सामाजिक आर्थिक प्रगति निर्धारित करना है, क्योंकि आर्थिक प्रगति पूरी की पूरी परिवार कल्याण पर है। भाई सीधी सी बात है, अगर मेरे दो बच्चे हैं और मेरी सैलरी पचास हज़ार है, अगर उसमें से डिवाइड भी कर लो तो दो बच्चों में मैं कितना बांट सकता हूँ, और अगर चार हो गए तो कितना बांट सकता हूँ। हमारे यहाँ स्वास्थ्य और शिक्षा पर खर्चा सबसे ज़्यादा होता है और वो तभी सफल हो पाएगा जब हम परिवार कल्याण को क्या करें, अपनाएं। इसके बाद अगर आवश्यकता देखें तो मानव संसाधन के विकास के लिए आवश्यक है, कौशल विकास अगर करना है, स्वास्थ्य बढ़ाना है, गरीबी भुखमरी दूर करना है, या फिर बढ़ती जनसंख्या को रोकना है। अब तो चीन से भी पार निकल गए, अब क्या करोगे? क्या पूरे विश्व की जनसंख्या ही हम भारत करना चाह रहा है क्या? तो परिवार कल्याण की तो बहुत ही ज़्यादा आवश्यकता है साहब। अब भाई इसके लाभ क्या हैं? लाभ बहुत सारे हो सकते हैं, ठीक है, सामाजिक लाभ है, आर्थिक लाभ है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो हम देखेंगे लाभ जो है हमें स्वास्थ्य पर देखने को मिलेगा। शिशु मृत्यु दर कम होगी, भ्रूण स्वास्थ्य सही बना रहेगा, ठीक है, और जनसंख्या नियंत्रित रहेगी। ये इसके चार लाभ हम देख सकते हैं। इसके लिए कुछ कार्यक्रम भी चलाए जा रहे हैं, जैसे परिवार कल्याण नसबंदी ऑपरेशन, संजय गांधी ने सबकी कर दी थी। गर्भ निरोधक गोलियां होती हैं, निरोध होती हैं पुरुषों के लिए, जन्म अंतर सुनिश्चित योजना, आशा कार्यक्रम, स्वास्थ्य <coughs> नागरिक अभियान और स्वास्थ्य सर्वेक्षण एवं स्वास्थ्य अनुसंधान। इसके बाद परिवार कल्याण की जो नियोजन की जो विधियां हैं, क्वेश्चन में पूछा था परिवार कल्याण कार्यक्रम एवं नियोजन की विधियां। तो नियोजन की विधियां एक तो गांधी जी ने कही, भैया आत्मनियंत्रण रखो, जो विवाह है वो केवल और केवल अध्यात्म की प्राप्ति का एक साधन मात्र है, जो हमारा धर्म भी कहता है। आपको विवाह केवल और केवल क्या किस लिए करना है? आपको जो कुछ पुरुषार्थ हैं, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, तो जब तक आप इनका पूर्ण रूप से अगर पालन करना है तो विवाह करना होगा। इसका मतलब हम देख सकते हैं कि उद्देश्य सांस्कृतिक है, आध्यात्मिक है, लेकिन आप क्या कर रहे हो, विवाह को भौतिकपन में ले गए। ठीक है, इसके बाद अवरोध है अंडे एवं स्पर्म के निषेचन के द्वारा, और हार्मोनल है प्रोजेस्टेरोन और ईस्ट्रोजन जो है क्या है, महिला हार्मोन है, और शल्यक्रिया चिकित्सा यह भी एक विधि है। ठीक है, अब हमने निष्कर्ष, वही हमने क्या भूमिका और निष्कर्ष ही डिसाइड करेंगे हमारा कितना अच्छा उत्तर है। तो उत्तर में हमने क्या लिखा है कि भाई भारत की जनसंख्या संयुक्त राष्ट्र के आंकड़ों के अनुसार चीन से ज़्यादा निकल गई, अब क्या है, अब तो रोक दो। और रोकने के साथ साथ अगर हम देखें शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर भी तभी कंट्रोल होंगी जब हम इसका पालन करेंगे। भाई 20 साल से ऊपर की बच्ची जो है बच्चे पैदा करे, बच्चों के बीच में गैप हो तो एनीमिया की समस्या नहीं आएगी, मातृ मृत्यु दर सही रहेगी और शिशु मृत्यु दर सही रहेगी। ठीक है, चलिए आज का हमारा डिस्कशन यहीं खत्म होता है। कर दो।